दोस्तों, आज हम PPHT 2024 के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं जो कल 13 जून 2024 को संपन्न हुआ है। आज की इस वीडियो में हम जीवविज्ञान भाग को सॉल्व करेंगे और इसके संभावित उत्तर देखेंगे। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले कि यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, उचित संबंध जोड़िए। तो जिब्रेलिन जो है ये बोल्टिंग प्रभाव शो करता है और साइटोकाइनिन जो होता है ये जरावस्था में देरी करता है। तो इस तरह से इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ए का चार, बी का तीन, सी का एक और डी का दो। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन डी.एन.ए. में अनुलेखन इकाई का भाग है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, उन्नायक या प्रमोटर। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस अवस्था में गुणसूत्र बिंदु अलग हो जाते हैं? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, पश्चावस्था सेकंड या एनाफेज टू। अगला प्रश्न है, केल्विन चक्र में क्या प्रवेश करता है? तो 18 एटीपी, 12 एनएडीपीएच और 6 CO2। तो इस तरह से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बी, सी और ई। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन कृत्रिम ऑक्सीजन है? तो एन ए ए और टू फोर डी ये दोनों कृत्रिम ऑक्सीजन है। तो इस तरह से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सी एवं डी सही है। पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर रोग का कारक है, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, वायराइड। अगला प्रश्न है, कथन ए, एफ वन पीढ़ी दोनों जनकों से मिलती जुलती है और कारण आर ऐसा अपूर्ण प्रभाविता के कारण होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कथन ए सही है लेकिन कारण आर गलत है। अगला प्रश्न है, केल्विन चक्र से क्या बाहर निकलता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्लूकोज, एटीपी और 12 एनएडीपी। इस तरह से इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, सिट्रिक अम्ल चक्र में बनने वाले मध्यस्थ पदार्थों को क्रम, अ, क्रम से जमाइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option D, A C D B. अगला प्रश्न है, पांच जीव जगत वर्गीकरण में प्राणी संभोजी पोषण विधि किस जगत में पाई जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, एनिमेलिया में। अगला प्रश्न है, अर्धसूत्री विभाजन की पूर्वावस्था फर्स्ट की दी गई प्रवस्थाओं को क्रम से जमाइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, D C A B.
अगला प्रश्न है, मेंडल द्वारा अध्ययन किए गए मटर के पादप में हरा प्रभावी विशेषक निम्न में से किसका लक्षण है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, फली यानी पॉड। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सी गैस हरितगृह गैस है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, A B C D. अगला प्रश्न है, केल्विन चक्र के यौगिकों को क्रम से जमाइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, A B C D. अगला प्रश्न है, बीज के परिपक्व होने पर निम्न में से किसमें भ्रूणपोष विद्यमान रहता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अरंडी यानी कैस्टर। अगला प्रश्न है, उचित संबंध जोड़िए। तो लयन काय का हो जाएगा पाचन, गाल्जी काय का हो जाएगा श्रावण, सूत्रकणिका का हो जाएगा ऊर्जा निर्माण। तो इस तरह से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ए का दो, बी का एक, सी का चार और डी का तीन। अगला प्रश्न है, एक भोजन श्रृंखला में पोषक स्तरों को जमाइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B, B D C A. अगला प्रश्न है, हरितगृह गैसों को वैश्विक तापमान में उनके बढ़ते से घटते क्रम में सापेक्षिक योगदान अनुसार जमाइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B, B A D C. अगला प्रश्न है, अंतरावस्था की किस प्रावस्था में डी.एन.ए की मात्रा दोगुनी हो जाती है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, एस प्रावस्था यानी एस फेज में। अगला प्रश्न है, जब ट्राइपामिटिन का उपयोग श्वसन में होता है तो आरक्यू का मान होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ट्राइपामिटिन का आरक्यू मान होता है 0.7 यानी इकाई से कम। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन अनुवांशिक कूट की विशेषता है? तो त्रिक होना, सार्वभौमिक और अपहासित, ये तीनों अनुवांशिक कूट की विशेषता है। तो इस तरह से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ए बी और डी सही है। अगला प्रश्न है, अवशिष्ट बीजांड काय कहलाता है? तो अवशिष्ट बीजांड काय परिभ्रूणपोष या पेरिस्पर्म कहलाता है। तो इस तरह से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सेकंड सही है और फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ जो है वो गलत है।
अगला प्रश्न है, कथन ए, प्राथमिक भ्रूणपोष केंद्रक त्रिगुणित होता है, तो ये स्टेटमेंट सही है। कारण, इसका निर्माण युग्मक संलयन से होता है, तो ये भी स्टेटमेंट सही है। तो इस तरह से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कथन ए और कारण आर दोनों सही है। अगला प्रश्न है, उचित संबंध जोड़िए। तो मोनेरा जगत का नॉस्टॉक कर दीजिए, तो इस तरह से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ए का तीन, बी का एक, सी का चार और डी का दो। अगला प्रश्न है, सूत्रकणिका की अधात्री में निम्न में से क्या पाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। सूत्रकणिका यानी माइटोकॉन्ड्रिया में डीएनए, आरएनए और सेवेंटी एस टाइप का राइबोसोम पाया जाता है। अगला प्रश्न है, विकसित होते प्लेसेंटा में स्रावित होने वाला हार्मोन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन। अगला प्रश्न है, अभिकथन ए, गैस्ट्रुलेशन की क्रिया भ्रूण में तीन जर्म लेयर के निर्माण हेतु आवश्यक है। कारण आर, गैस्ट्रुलेशन में कोशिकाओं का आंतरिक माइग्रेशन में विभिन्नीकरण द्वारा एक्टोडर्म, मेसोडर्म एवं एंडोडर्म का निर्माण होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अभिकथन ए व कारण आर दोनों सही हैं। अगला प्रश्न है, निम्न स्टेप्स को डीएनए रेप्लिकेशन के सही क्रम में जमाएं। इसका राइट आंसर हो जाएगा option D, B A C. अगला प्रश्न है, मासिक धर्म की निम्न घटनाओं को उनके होने के सही क्रम में करिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बी ए सी। अगला प्रश्न है, विजडम दांत है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मोलर। अंतिम मोलर दांत को विजडम दांत या बुद्धि वाले दांत के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न जीवों को उनके सही टेक्सोनॉमिक रैंक से मिलाइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ए का तीन, बी का पांच, सी का एक, डी का चार और ई का दो। अगला प्रश्न है, कॉलम ए में प्रदर्शित जीवों को कॉलम बी में लिखित स्तर से सही मिलान करें। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ए और सी एक्स है यानी फॉसिल है, और बी व डी वाई है यानी लिविंग फ्लॉजिल है। तो इस तरह से इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, निम्न वंशावली विशिष्ट गुण के इनहेरिटेंस को प्रदर्शित करती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑटोसोमल रिसेसिव, क्योंकि यहाँ पे जनरेशन गैप दिख रहा है इसलिए डोमिनेंट नहीं होगा।
अगला प्रश्न है, अभिकथन ए, जीनोटाइप किसी जीव के जेनेटिक मेकअप को बताता है एवं फिनोटाइप भौतिक गुणों को बताता है। कारण आर, जीनोटाइप फिनोटाइप को तय करता है क्योंकि इसमें सभी एलील्स होते हैं जो जीव के भौतिक गुणों को निर्धारण करते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अभिकथन ए और कारण आर दोनों सही हैं। तो इस तरह से इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, निम्न हार्मोन को उनके हाइपोथैलेमिक पिट्यूटरी गोनेडल एक्सिस पर इन्वॉल्व होने के सही क्रम में जमाइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option D, A C B. अगला प्रश्न है, जीव के विकास में कोशा से कोशा के मध्य संचार उपयोगी होता है। विशेष आवागमन संकेत को प्रतिक्रिया देने की कोशा का, कोशा की सामर्थ्य को कहते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कॉम्पिटेंस। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सही मिलान है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पहला। एड्रिनल ग्लैंड में एपिनेफ्रिन हार्मोन का स्रावन होता है जिसे फाइट और फ्लाइट हार्मोन के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न लार्वा अवस्था को उनके सही फाइलम से मिलाइए। तो एम्फीब्लास्टुला जो होता है ये पोरीफेरा में बनता है, पोरीफेरा के लार्वा को एम्फीब्लास्टुला कहते हैं। तो इस तरह से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ए का तीन, बी का चार, सी का एक और डी का दो। अगला प्रश्न है, ओ रक्त समूह की मां का ए रक्त समूह का बच्चा है, पिता का रक्त समूह हो सकता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ए या ए बी। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा हार्मोन एवं न्यूरोट्रांसमीटर दोनों है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, एसिटिलकोलिन। अगला प्रश्न है, निम्न अस्थियों को उनके विशिष्ट गुणों के साथ मिलान कीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ए का तीन, बी का एक, सी का चार और डी का दो। अगला प्रश्न है, कौन सी मछली का उपयोग इंसेक्टिसाइड की तरह किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, गंबूसिया। अगला प्रश्न, तंत्रिकाएं एक दूसरे से किससे जुड़ी होती हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, न्यूरोट्रांसमीटर से।
अगला प्रश्न है, सही मिलान करें। तो प्रोटीन संश्लेषण का आरंभन कोडान, तो ये है ए यू जी। प्रोटीन संश्लेषण का स्टॉप सिग्नल, तो ये तीनों U A A, U G A और यू ए जी, ये तीनों समापन कोडान है। तो इस तरह से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ए का एक और दो का बी, सी और डी। अगला प्रश्न है, गैमेटोजेनेसिस की निम्न अवस्थाओं का सही क्रोनोलॉजिकल क्रम में जमाएं। इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, A B C. पहले मियोसिस होता है, मियोसिस टू होता है और मियोसिस टू के द्वारा ही स्पर्म या ओवम का निर्माण होता है। अगला प्रश्न, अभिकथन ए, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन यानी टीएसएच एंटीरियर पीयूष ग्रंथि से स्रावित होता है। कारण आर, टीएसएच थायराइड ग्रंथि से थायरॉक्सिन के उत्पादन एवं सिक्रीशन को नियंत्रित करता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अभिकथन ए व कारण आर दोनों सही हैं। अगला प्रश्न है, निम्न मानवीय रोग एवं उनके जीव कारकों का मिलान कीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ए का दो, बी का एक, सी का चार और डी का तीन। अगला प्रश्न है, भ्रूण विकास की निम्न अवस्थाओं को सही क्रोनोलॉजिकल क्रम में जमाएं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option D, B A C. अगला प्रश्न है, वह गुण जो आर्थ्रोपोडा एवं एनिलिडा दोनों में पाया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मसल्स का सेगमेंटेड अरेंजमेंट। लास्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सा मार्कर नॉन पीसीआर आधारित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, आरएफपीएल।